व्रत रखने से यू तो शरीत की शुद्धी तो होती ही है आत्मा की शुद्धी के लिए भी व्रत रखना चाहिए बात अगर प्रदोश के व्रत की करें तो प्रदोश का व्रत मनुवांचित फल दिलाने वाला माना जाता है और शनी प्रदोश वरत की से जुड़ी हुई कुछ साबधानिया है, कुछ नियम है, तेकिन क्या है वो साबधानिया और नियम, आईए हम आपको बताते हैं व्रत या उपवात का मूलू देश है वज्ञानिक रूप से शरीर को स्वत करना और आध्यात्मिक रूप से मन और आत्मा को नियत्रित करना शनी प्रदोश वो दिर्वति भी है, जब शनी देव के पुरु महादेव भी इस दिन शनी से सताय लोगों का कल्यान करते हैं, उनके दुपों को दूर करते हैं शरी प्रदोश के दिन के जाने वाले कुछ खास उपाय तो आपने जाने लेकिन इस व्रत की कुछ साथानिया और नियम भी है जो आपके लिए जाना जरूरी है अजले के दान इस व्रत में किए जा सकते हैं शनी प्रदोश व्रत की साथानिया और नियम इचे साफ सफाई का ध्यान रखे शनी प्रदोश व्रत में मन में किसी तरीके के घलत विचार ना अने दे घर के सभी लोग आपस में सम्मान पूर्वत बाकत करें बड़ों का विरादर ना करें, फिर पौधु को न तोड़ें जब कोई उपाई किसी शुब सैयोग वाले दिन किया जाए तो कई गुना ज्यादा प्रभावशाली होता है तो आप भी शनी प्रदोश के दुलब सैयों का लाब उठाएं आपकी तमाम समस्याओं का समाधान जीवन के दोश दूर कर सकता है शनी प्रदोश का व्रत तो इस पावन पिथी को व्यर्थ ना जाने दे और रिपॉर्ट गुनिस टुटे